शिमला का रुख करते हैं। सत्येंद्र चौहान हमारे संवाददाता हमारे साथ हैं। थोड़ी देर पहले वो एक आदर्श बूथ पर थे, लेकिन सत्येंद्र, अब माहौल कितना बड़ा है, क्योंकि अब तो सुबह सुबह जो एक नई ताजगी सी दिखती है पहाड़ों पर, फ्रेशनेस अभी और ज्यादा होगी, अब लोग भी नजर आ रहे होंगे, कितना उत्साह दिख रहा है?
जी देखिए, बिल्कुल इक्का दुक्का लोग दिखने लगे हैं। जैसे जैसे सुबह की रोशनी फूटी है वैसे वैसे ही लोग बाहर निकलने लगे हैं। अगर Himachal की बात करें तो मैं आपको बता दूं राजीव, जो Himachal का कल्चर है, Himachal का जो माहौल होता है, यहाँ पर सुबह सुबह ही लोग घरों से बाहर निकलने लग जाते हैं। और फिलहाल अगर बात करें शिमला की तो शिमला का ये ऐतिहासिक रिज मैदान मैं आपको दिखा रहा हूँ और मेरे ठीक पीछे जो आपको ये छतरी नुमा चीज दिखाई दे रही है, इसको दरअसल स्कैंडल पॉइंट बोलते हैं। और यहाँ पर कड़ाके की खासी ठंड पड़ रही है, जैसा कि कमलजीत संधू बता रही थी, डाइवर्सिटी है, कहीं पर धूप खिली हुई है, कहीं पर बर्फ पड़ी हुई है और कहीं पर बारिश के बाद से लगातार कड़ाके की ठंड बनी हुई है। लेकिन जैसा अब राजनीति की बात करते हैं, चुनाव है और लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व होता है। Himachal में पिछली बार जब चुनाव हुआ था तो पिचहत्तर प्रतिशत के करीब मतदान हुआ था और अब की बार चुनाव आयोग चाहता है कि ये मत प्रतिशतता बढ़े। लेकिन जो मुद्दे हैं Himachal में, देखिए जाति पाति धर्म यहाँ पर मुद्दा नहीं है। यहाँ पर जो लोग हैं जागरूक लोग हैं, पढ़े लिखे लोग वो लोग हैं, मुद्दों की बात करते हैं, ओल्ड पेंशन योजना की बात करते हैं, बागवानी से जुड़े हुए बात करते हैं, बेरोजगारी की बात करते हैं। और जैसा कि जयराम ठाकुर से अभी आपने इंटरव्यू में सुना, जयराम ठाकुर खुद कह रहे थे कि Himachal के लोग प्रधानमंत्री मोदी को मजबूती देंगे। तो यानी कि यहाँ पर मानते हैं कि ये जो चुनाव है केंद्रीय नेतृत्व के नाम पर लड़ा गया है, स्थानीय नेतृत्व के नाम पर नहीं लड़ा गया है।
सत्येंद्र सत्येंद्र राजनेता हैं, वो अपनी बात रखते हैं, लेकिन चूंकि आप ग्राउंड पर मौजूद हैं, आप दर्शकों को बताएं कि क्या एंटी इनकम्बेंसी नजर आई, क्या बेरोजगारी Himachal Pradesh वासियों के लिए एक बड़ा मसला है, पलायन उत्तराखंड की तुलना में Himachal में कम है, लेकिन क्या वो एक फैक्टर है?
अगर कांग्रेस की भी बात करें तो कांग्रेस ने मुख्यमंत्री
आ, किसान और सेब के जो बागवानी है वो बड़े पैमाने पर यहां पर होती है, आ, क्या इनके मसले रहे हैं इस बार?
देखिए, बिल्कुल मुद्दे रहे हैं और जो इन चुनावों में लोगों से बात की गई है, लोगों से जानने की कोशिश की गई है, तो लोग कह रहे हैं कि जो ऊपरी इलाका है, पहाड़ी इलाका है, वहां पर सेब की बागवानी होती है और सेब के लोगों के लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि जीएसटी लगाई गई है। ये तस्वीरें भी मैं आपको दिखा रहा हूं, पूरा ये तस्वीरें भी देखिए आप, पहाड़ी इलाका है और सेब के जो उत्पादक हैं उनके जो प्रोसेसिंग होती है, यानी कि जो पैकिंग होती है, उस पैकिंग का जो सामान होता है उस पर अठारह प्रतिशत जीएसटी लगाई है पहली बार। इसको लेकर सेब के बागवान कहीं ना कहीं सरकार से ना, नाराज नजर आए। और रही बात एंटी इनकम्बेंसी की, तो पांच साल की सरकार के बाद एंटी इनकम्बेंसी होना स्वाभाविक है। और Himachal का जो मूड है, यहां पर रिवाज और रिवायत ये रही है कि हर पांच साल में सरकार बदली गई है।
पांच साल में सरकार बदली जाती है, लेकिन अब की बार बीजेपी चूंकि इसी तरीके से जो पड़ोसी राज्य है वहां पर भी कहा जाता था उत्तराखंड में कि सरकार पांच साल में बदली जाती है, वहां पर नहीं बदली। और शायद बीजेपी के पास उत्तराखंड से कहीं ना कहीं एक मैसेज है कि शायद हिमाचल में भी ऐसा हो जाए। और ये अब तस्वीरें भी मैं आपको रिज मैदान की दिखा रहा हूं कि लोग घरों से बाहर निकलने लगे हैं, मतदान शुरू होने वाला है। और दूसरी बात, बेरोजगारी इन चुनावों में बड़ा मुद्दा था, लोगों ने खासे सरकार के सिस्टम पर सवालिया निशान उठाए। इसके अलावा ओल्ड पेंशन स्कीम है, ये कहीं ना कहीं तीन बड़े मुद्दे रहे और इन मुद्दों को लेकर ये चुनाव हुआ है। और जाहिर सी बात है, केंद्रीय नेतृत्व और राज्य का नेतृत्व आमने सामने होता है। भारतीय जनता पार्टी की लगातार बात हम कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस की भी बात करनी होगी। कांग्रेस में अभी तक ये तय नहीं हो पाया है कि अगर सरकार बनती है तो मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, यानी कि बिना फेस के कांग्रेस हिमाचल के चुनाव में गई है। हाँ, पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय वीरभद्र सिंह के नाम के ऊपर ये चुनाव लड़ा जा रहा है, ऐसा जरूर देखा जा रहा है। जितने भी पोस्टर्स हैं, होर्डिंग्स हैं, बैनर्स हैं, वहां पर वीरभद्र सिंह की तस्वीर दिखाई दी जाती है। और इसके अलावा कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस को कहीं ना कहीं इम्यूनिटी या फिर एनर्जी जो अभी उपचुनाव हुए थे वहां से मिली है, यानी कि कांग्रेस दावा कर रही है कि उपचुनाव में जिस तरीके से चार सीटों पर उनकी जीत हुई थी उसके बाद से उनको उत्साह मिला है।
सत्येंद्र, बिल्कुल उपचुनाव में तो बहुत अच्छा रिजल्ट था, वो कांग्रेस के फेवर में था, लेकिन वीरभद्र सिंह की एब्सेंस में क्या कांग्रेस मजबूत दिख रहे हैं प्रदेश में?
और ये देखिए देखिए अब की बार पहला, जो कि कांग्रेस के बारे में ये कहा जाता है कि कांग्रेस पहले कांग्रेस से लड़ती है, लेकिन अब की बार इन चुनावों में इतना जरूर नजर आया है कि कांग्रेस में इनफाइटिंग थोड़ी कम हुई है और बीजेपी, जिसको अनुशासित पार्टी कहते हैं, बीजेपी में लगातार आप चर्चा कर रहे हैं, सुन रहे हैं कि 21 बागी कैंडिडेट खड़े हुए हैं।
अशोक सिंघल हमारे संवाददाता बिलासपुर से हमारे साथ जुड़ गए हैं। ये वो जगह है जहां से बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आते हैं और वहीं पर अशोक इस वक्त मौजूद हैं। अशोक, बिलासपुर में क्या तैयारियां हैं? जेपी नड्डा क्या वो घर पर वहां पर हैं? वो भी क्या वोट डालने के लिए पहुंचेंगे? कुल मिलाकर तस्वीर सुबह की क्या है?
देखिए, अभी तो शुरू होगा आठ बजे पोलिंग, लेकिन जेपी नड्डा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं बीजेपी के, तीन बार खुद विधायक रहे हैं बिलासपुर सीट से, उसके बाद वो राष्ट्रीय राजनीति में चले गए थे, लेकिन थोड़ी देर में वो वोट डालेंगे। दस बजे के करीब उनको वोट डालने, यहाँ से नजदीक जहां मैं खड़ा हूं उनका पोलिंग बूथ है। लेकिन इस बार बीजेपी की कोशिश यही है कि दोबारा से जो रिवाज है, जो परंपरा रही है कि एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी, उसको तोड़ा जाए। और जेपी नड्डा या यहाँ के तमाम लीडर्स ये कह रहे हैं कि इस बार रिवाज बदलेगा, इतिहास बनेगा, क्योंकि पिछली बार, इस बार बीजेपी की सरकार है तो एक बदलती है, हमेशा से रहा है, लेकिन बीजेपी ने बहुत से स्टेट्स में ऐसे रिवाज को बदला है, चाहे वो हरियाणा की बात करें, यूपी की बात करें, बहुत सारी ऐसी स्टेट्स में चीजों को बदला है। तो बीजेपी की कोशिश यही है कि इस बार, और उनका दावा भी है, इस बार हिमाचल प्रदेश में दोबारा से बीजेपी की सरकार बनेगी। डबल इंजन की सरकार होने की वजह से हिमाचल प्रदेश में काफी विकास हुआ है। लेकिन बीजेपी के सामने एक बड़ी चुनौती भी है कि उनके स्टेट भर में 20 से 21 बागी उम्मीदवार भी खड़े हैं बीजेपी के सामने, पार्टी के लोगों ने उनको चैलेंज किया हुआ है। लेकिन बीजेपी का कहना है इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, बीजेपी अपने काम के बूते पर लोगों के बीच गई है। जो पांच साल जयराम ठाकुर की सरकार ने काम किया है उसी पे लोग उनको चुनेंगे। और नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री है, तो काफी दोनों ने मिलकर के काफी हिमाचल प्रदेश को आगे बढ़ाया, उसी वजह से लोग यहाँ बीजेपी को दोबारा से सत्ता में लाएंगे।
हम्म, मैं बिलासपुर की बात करूं तो बिलासपुर के इस इसके के मुद्दे क्या क्या रहे हैं, बीजेपी ने कैसे टैकल करने की कोशिश की है, कांग्रेस बिलासपुर की जनता को क्या समझाने का प्रयास करते दिखी थी?
देखिए, अगर मुद्दों की बात की जाए, इसमें ओल्ड पेंशन स्कीम कांग्रेस मुद्दा उठा रही है। लोगों में जो ओल्ड पेंशन स्कीम है ओपीसी, उसको लेके काफी चल रहा है। लेकिन बीजेपी का कहना है कि हमने यहाँ विकास किया है, और विकास चाहे सड़कों की बात हो, चाहे हॉस्पिटल्स की बात हो, बिलासपुर में एम्स यहाँ पर आया है, तो उसको लेकर के बीजेपी का कहना है कि हमने जो इतने इतने सालों में विकास नहीं हुआ उतना पांच सालों में विकास किया है। और क्योंकि नरेंद्र मोदी की सरकार ने काफी यहाँ पे सहयोग किया, डबल इंजन की सरकार के चलते काफी आगे बढ़ा है हिमाचल प्रदेश। जबकि कांग्रेस का कहना है कि यहाँ पे महंगाई है, बेरोजगारी है, लोगों को रोजगार नहीं मिला, हिमाचल प्रदेश के लोगों को तरजीह नहीं दी गई, बाहर के लोगों को यहाँ पे नौकरियां दी गई। तो कांग्रेस अपने ढंग से ओपीसी की बात कर रही है कि ओल्ड पेंशन स्कीम को हम लोग ओपीएस की बात की जा रही है कि हम उसको लेके आएंगे, जो लोगों की डिमांड रही है उसको हम तुरंत सरकार बनते उसको लागू करेंगे। लेकिन बीजेपी का कहना है कि कांग्रेस सिर्फ दावे करती है, कांग्रेस के आरोपों में कोई दम नहीं है। महंगाई, बिजली, जो रोजगार की बात है, नरेंद्र मोदी सरकार आने के बाद लोगों को काफी रोजगार मिला है, काफी काम हुए हैं, डेवलपमेंट हुआ है। तो ये कांग्रेस इसको टारगेट कर रही है। बेरोजगारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है। कांग्रेस का तो यहाँ तक कहना है कि जो एम्स की बात की जा रही है वो सिर्फ जल्दबाजी में उद्घाटन किया गया, उसमें ना कोई फैसिलिटी है फिलहाल, ना कोई डॉक्टर्स हैं।
जी अशोक,
लेकिन बीजेपी का कहना है कि पांच साल में तस्वीर बदली है हिमाचल की, इसलिए रिवाज बदलेगा इस बार।
ठीक है, यानी कि अशोक ये कह रहे हैं कि विकास हुआ है, तस्वीर बदली, दूसरे कह रहे हैं कि विकास अधूरा हुआ है, कोई फैसिलिटीज नहीं है।